Assalamu alaikum students, how are you? Hope you all are fine. Today we will do some written work. Open your notebooks. तो स्टूडेंट्स आप लोगों ने इस तरह अपनी नोटबुक रेडी करनी है। दोनों साइड्स पे मार्जिन लाइन ड्रॉ करें, डेट लिखें और डे लिखें, जमात का काम हेडिंग दें, बाब चहारम, सबक, तहारत और पाकीज़गी। इसको हम थोड़ा सा करीब से देख लेते हैं। हाँ जी, तहारत से क्या मुराद है? पाकीज़गी को अरबी ज़बान में तहारत कहते हैं। तहारत मुही सफ़ाई ही नहीं बल्कि इससे मुराद जिस्म, जान, लिबास और माहौल की पाकीज़गी है, ठीक है। पाकीज़गी क्या है कि पाकीज़गी को अरबी में तहारत कहते हैं, ठीक है। और तहारत का मतलब सिर्फ सफाई करना नहीं होता, सफाई रखना नहीं होता, बल्कि इसका मतलब है अपने जिस्म, जान, लिबास और अपने इर्द गिर्द के माहौल को भी पाकीज़ा रखना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाकीज़गी का किस तरह एहतमाम करते थे? तो किस तरह से पाकीज़गी का ख़याल रखते थे? हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी और बातिनी दोनों तरह की पाकीज़गी का नमूना थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास अगरचे सादा और आम होता मगर पाक और साफ़ होता था। आप खाना खाने से पहले और बाद में हाथ धोते और कुल्ली करते थे, ठीक है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हम सब जानते हैं कि वो पाकीज़गी का नमूना थे, ठीक है। वो अंदरूनी और बैरूनी दोनों तरह से अपने आप को पाकीज़ा रखते थे, चाहे उनका लिबास सादा होता था लेकिन साफ़ और पाक होता था। खाना खाने से पहले और बाद कुल्ली करते थे, हाथ धोते थे। इसके अलावा नमाज से पहले गुस्ल करते थे, हमने ये पढ़ा था। नमाज से नमाज से पहले ताज़ा वज़ू करते थे, ठीक है, मसवाक करते थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। पाकीज़गी की अहमियत कुरान की रोशनी में क्या है? अल्लाह ताला ने फरमाया, कुछ शक नहीं कि कुछ शक नहीं कि अल्लाह ताला तौबा करने वालों और पाक साफ रहने वालों को दोस्त रखता है, ठीक है। यानी कि अल्लाह ताला ने कहा कुरान में कि उसे कि अल्लाह ताला को क्या पसंद है? पाक साफ और तौबा करने वाले लोग अल्लाह ताला को बहुत पसंद हैं, ठीक है। सफाई और पाकीज़गी की अहमियत हदीस से वाज़ेह करें, यानी कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया पाकीज़गी के बारे में वो बताएं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, पाकीज़गी ईमान का हिस्सा है, यानी कि ईमान पाकीज़गी के बगैर मुकम्मल ही नहीं। आपके पाक हो पाक साफ हुए बगैर ईमान मुकम्मल ही नहीं है, क्योंकि इस्लाम में पाकीज़गी की बहुत ज़्यादा अहमियत है। अब हम सब तफसीली सवाल करते हैं। तफसीली सवाल, पाक साफ रहने से हमारे किरदार में क्या तब्दीलियाँ आती है? अगर हम पाक साफ रहेंगे तो हमारे अंदर क्या बदलाव आएगा, ठीक है, वो हम पढ़ेंगे। पाक साफ रहने से हमारे किरदार में मुंदरजा ज़ैल तब्दीलियाँ आती हैं। हमारे ख़यालात हमारे ख़यालात और अकायद पाक साफ़ हो जाते हैं। हम अपने आप को बुरी आदत मसलन झूठ, गीबत, हसद वगैरह से बचाते हैं। इसे अमाल की तहारत भी कहते हैं। हमारी सोच पाकीज़ा और अमल नेक हो जाता है। हमारी इबादत मकबूल और दुआएँ पूरी होती हैं। ठीक है, अपने आप को पाक साफ़ रहने से क्या होगा? हमारे ख़यालात और अकायद पाक हो जाएंगे। इसके अलावा हम बुरी आदतों से बचेंगे, झूठ, गीबत, कीना, बेहयाई वगैरह इन सब से बचेंगे और इस सब से बचने को अमाल की तहारत कहते हैं। और हमारी सोच भी अच्छी होगी, पाकीज़ा होगी। जब हम पाकीज़ा सोचेंगे तो हमारा अमल भी नेक हो जाएगा। इसी तरह तो पाक साफ़ रहने से हमारी इबादत भी कबूल होती है और हमारी दुआएं पूरी होती हैं। ठीक है, ये आज का आपका काम है, इसको आपने लिखना है और लर्न करना है। आज का लेसन एंड हुआ। अल्लाह हाफ़िज़।